नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है साहित्य ज्योति में। आज हम लोग जिस रचना को पढ़ने वाले हैं उसका नाम है पापा खो गए, जो कि विजय तेंदुलकर जी के द्वारा लिखा गया है। यह रचना मूलतः एक एकांकी रचना है जिसमें कुछ पात्र हैं और उन पात्रों के माध्यम से एक अच्छी सी कहानी बताने का प्रयास किया गया है। तो आइए सबसे पहले हम लोग पाठ के सारांश को पढ़ते हैं। तो देखिए, आप सबके सामने पाठ का सारांश आ रहा है। तो विजय तेंदुलकर जी के द्वारा लिखी गई यह जो रचना है पापा खो गए, यह जो है वो मुख्य रूप से विभिन्न निर्जीव पात्रों के द्वारा जो असंवेदनहीन यानी कि संवेदनहीन होती जो मानवता है उसकी कथा को व्यक्त किया गया है। और इस नाटक की शुरुआत एक ऐसे दृश्य से होती है जहाँ पर हमें एक पेड़, एक खंबा, एक पोस्टर जिस पर हमें एक नृत्यांगना यानी कि एक डांसर का चित्र दिखाई पड़ता है। साथ ही इस दृश्य में हमें एक लेटर बॉक्स और एक कौवा का भी विवरण मिलता है। साथ ही साथ हम उन निर्जीव पात्रों के बीच होती हुई बातचीत को भी देखते हैं जिसमें एक पेड़ और खंभा आपस में बोरियत से भरे यानी कि काफी उबाऊ से भरे जो उनके दिन रात हैं उनका जिक्र करते हैं, उनकी उसका वर्णन करते हैं, उसकी बातचीत करते हैं। साथ ही साथ बरसात के दिनों में जो बिकट भरी रातें होती हैं, बिजली भरी बिजली की भयावहता यानी भयानकता से भरी जो रातें होती हैं उसकी बातें करते हैं, आपस में उसकी सुख दुख को बांटते हैं। इसी के साथ खंभे और पेड़ अपने अपने किस तरीके से वे दोस्त बने थे उस वाली घटना को भी याद करते हैं, उस पर बातचीत करते हैं। इसी वक्त आपस में बातचीत करते हुए जो लेटर बॉक्स रहता है, लेटर बॉक्स के चोरी छिपे सबकी चिट्ठियों चिट्ठियां जो आती हैं, लेटर बॉक्स क्या करता है, उनकी चिट्ठियों को चोरी छुपे पढ़ता है, उसका मजाक उड़ाया जाता है। खंबा जो है लेटर बॉक्स का मजाक उड़ाता है कि तुम जो हो वो चोरी छिपे सबकी चिट्ठियों को पढ़ते हो। ठीक उसी वक्त क्या दिखाई देता है कि एक आदमी जो है वो एक छोटी सी बच्ची को खोई हुई अवस्था में उठाकर ले जाता है, यानी कि चोरी छुपे एक छोटी सी बच्ची को उठाकर ले जा रहा होता है और पेड़ के पास रखकर अपनी भूख मिटाने के लिए कहीं चला जाता है। वह बातचीत और सकत सकल से जो है बदमाश और उठाईगिर यानी बच्चा चुराने वाला लगता है। अतः पेड़ जल्दी से कौवे को उठाता है और उस बदमाश से बच्ची को बचाना चाहता है, यानी कि यहाँ पर कौवे की इच्छा रहती है कि बदमाश से किसी भी तरीके से बच्ची को बचाया जाए। बच्ची सोकर उठती है और अपने आसपास निर्जीव तत्वों को यानी कि खंभे, लेटर बॉक्स, इनको आपस में बातचीत करते हुए देखती है, चलते देखती है और इस चीजों को देखकर बहुत ही आश्चर्य से भर जाती है। तभी वह बुरा आदमी भी जो रहता है वो आ जाता है, जिसने बच्ची को उठा लिया था, वो बुरा आदमी आ जाता है, लेकिन सभी निर्जीव उस लड़की को छिपा लेते हैं तथा बुरे आदमी को डराकर भगा देते हैं। लड़की को अपने घर परिवार का पता मालूम नहीं होता है, अतः कौवा जो रहता है वो लड़की को उसके घर वालों से मिलाने के लिए सबको उपाय बताता है कि किस प्रकार हम लोग ऐसा उपाय करें जिससे वो जो बच्ची है वो अपने घर तक पहुंच जाए। पेड़ देर तक छाया करता है जिससे लड़की जो है वो देर तक सोती रहे। खंभा टेढ़ा होकर ऐसा संकेत देता है मानो वहां कोई दुर्घटना घट गई हो, जिससे पुलिस वहां आए और बच्ची को उसके घर तक पहुंचा दे। कौवा जो है वो कांव कांव करने लगता है और कांव कांव करके लोगों को आकर्षित करता है, लोगों के ध्यान को आकर्षित करता है और पोस्टर अपने बड़े बड़े अक्षरों पर लिखता है कि पापा खो गए। और इसके साथ ही पोस्टर की नृत्यांगना उसी अंदाज में खड़ी होती है। लेटर बॉक्स लोगों को उस लड़की को उसके घर तक पहुंचाने के लिए भावुक अपील करता है कि लड़की के पापा खो गए हैं और इसको इसके परिवार तक पहुंचाया जाए। तो इस प्रकार से सभी जो निर्जीव तत्व रहते हैं, लेटर बॉक्स, नृत्यांगना, कौवा, ये लोग सभी मिलके उस उठाए गिर से उस बच्ची को बचाते हैं और अपने अपने तरफ से भरपूर प्रयास करते हैं कि बच्ची को किसी तरीके से भी उसके परिवार से मिलाया जा सके। तो यहाँ पर हमें दिखाई पड़ता है कि जहाँ एक ओर मानव जो है वो संवेदनहीन हो गया है, उसके मन में किसी के प्रति प्रेम संवेदना नहीं रह गई है, तो वहीं दूसरी ओर यह भी दिखाया गया है निर्जीव तत्वों के माध्यम से बच्ची को बचाने का प्रयास भी किया गया है। तो यहाँ पर इसी चीज को इस कहानी के माध्यम से, इस एकांकी के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है। आइए अब हम इस पाठ के जो प्रश्न उत्तर है उसको करने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले आता है हमारा वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसके अंदर बहुविकल्पी प्रश्न आते हैं। आप देख सकते हैं आप सबके सामने जो है पहला बहुविकल्पी प्रश्न आ चुका है कि खंभा अपनी तबीयत को किससे बना कहता है। जब खंभा आपस में बातचीत कर रहे होते हैं तो उस समय खंभा जो है अपनी तबीयत को किससे बना हुआ कहता है। तो देखिए इसके लिए चार विकल्प दिए गए हैं, पहला लकड़ी का, दूसरा लोहे का, तीसरा पीतल का और चौथा अल्युमिनियम का अल्यूमिनियम का। तो इसका जो सही उत्तर है वो है दूसरा विकल्प, खंभा जो है वो अपनी तबीयत यानी कि अपने शरीर को लोहे का बना हुआ कहता है। दूसरे विकल्प को देखिए, दूसरा प्रश्न देखिए कि लाल ताऊ किसे कहा गया है। ठीक है, हमारा जो प्रश्न है कि लाल ताऊ किसे कहा गया है, और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि आ, कुछ विकल्प भी दिए गए हैं। विकल्प जो है वो है क्या है, पहला है पेड़ को, दूसरा है खंभे को, तीसरा है लेटर बॉक्स को और चौथा है कौवे को। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। तो का जो सही उत्तर है वो है तीसरा विकल्प, लेटर बॉक्स को, लाल ताऊ लेटर बॉक्स को कहा गया है। और इसके बाद हम तीसरे प्रश्न को देख सकते हैं कि सभी वस्तुएं छोटी लड़की का क्या करती हैं। ठीक है, यानी सभी जो निर्जीव वस्तुएं हैं वो मिलकर छोटी लड़की का क्या करते हैं, क्या करती हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है निरीक्षण, मतलब पहला विकल्प है निरीक्षण, दूसरा है संरक्षण, तीसरा है आरक्षण और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों आप संरक्षण का मतलब जानते ही हैं कि सुरक्षित करना, और सभी जो निर्जीव है वो आपस में मिलकर उस लड़की को बचाने का यानी कि संरक्षण करने का प्रयास करते हैं, इसलिए इसका जो सही उत्तर है वो है दूसरा वाला विकल्प, संरक्षण। आइए अब हम लघुत्तरीय प्रश्नों को देखते हैं। तो पहला प्रश्न है कि पेड़ किसका कोट पहनता है? ठीक है, पेड़ किसका कोट पहनता है? उत्तर आप देखिए यहाँ पर दिया गया है कि पेड़ अपने पत्तों का कोट पहनता है। दूसरे प्रश्न को देखते हैं कि पेड़ को रात में बोरियत क्यों होती है? पेड़ को रात में बोरियत क्यों होती है? तो उत्तर देखिए, पेड़ को रात में बोरियत होती है क्योंकि रातें जल्दी बीतने में नहीं आती, यानी कि रातें जो हैं वो जल्दी कटती नहीं हैं, इसीलिए पेड़ को रात में काफी बोरियत महसूस होती है। तीसरे प्रश्न को देखते हैं, परीक्षित लड़के को क्या अच्छा लगता है? देखिए, कक्षा की पढ़ाई में परीक्षित का ध्यान बिल्कुल नहीं रहता, उसे कक्षा से गायब रहकर खेलना ज्यादा अच्छा लगता है। यानी कि जो लड़का परीक्षित रहता है उसे क्या पसंद रहता है? तो कक्षा में पढ़ाई में परीक्षित का ध्यान बिल्कुल ही नहीं रहता है, उसे वो अक्सर क्या करता है, कक्षा से गायब रहता है और गायब रहकर उसे खेलने में ज्यादा आनंद आता था। चौथा प्रश्न देखिए, घुंघरुओं की आवाज, ठीक है, घुंघरुओं की आवाज कब होती है? उत्तर देखिए, पोस्टर पर बनी नाचने वाली का संतुलन, नाचने वाली जो नृत्यांगना रहती है उसका जब संतुलन बिगड़ जाता है तब घुंघरुओं की आवाज होती है। पांचवा प्रश्न, नाटक में सभी पात्रों ने लड़की को दुष्ट आदमी से कैसे बचाया? तो देखिए, नाटक के सभी पात्र सरकते सरकते उस दुष्ट आदमी के रास्ते में आकर लड़की की रक्षा करने लगते हैं। लड़की दुष्ट आदमी के हाथ नहीं लगती है, तभी जो रहता है कौआ, खंभा, पेड़, लेटर बॉक्स सभी भूत भूत चिल्लाने लगते हैं।
वह आदमी जो रहता है वह घबराकर भाग जाता है। इस प्रकार सभी लड़की को बचा पाए, सभी पात्र जो हैं लड़की को बचा पाए। अच्छा बच्चों, अक्सर कुछ बच्चों के ऐसे कमेंट्स आते हैं कि मैम क्वेश्चन के आंसर थोड़े छोटे कर दीजिए। तो बच्चों, मेरा ये पूरी अपनी ओर से पूरा प्रयास रहता है कि मैं जो है प्रश्नों के उत्तर छोटे दूं, लेकिन बच्चों छोटे उत्तर देने के प्रयास में उत्तरों को आधा अधूरा नहीं छोड़ा जा सकता। तो मेरा ये प्रयास रहता है कि मैं उत्तर को अच्छे से अच्छे ढंग से और संतुलित शब्दों में आप सबके सामने प्रस्तुत कर सकूं। तो आप इस पर अवश्य ध्यान दें। कुछ प्रश्न अवश्य ही थोड़े बड़े हो सकते हैं, परंतु उसको छोटा करने पर फिर उस उत्तर का, फिर उस प्रश्न का जो सही उत्तर और अच्छा उत्तर बनेगा वह बनना थोड़ा मुश्किल होता है। तो कई बार हमें थोड़े बड़े प्रश्न करने होते हैं और आप प्रयास करें, क्योंकि अब आप धीरे धीरे बड़ी कक्षा में जा रहे हैं, तो कुछ प्रश्न तो बड़े आपको याद करने ही होंगे। ठीक है, आइए अब हम आगे देखते हैं। बोधमूलक प्रश्न है, लघुत्तरीय प्रश्न हमारा हो गया। अब हम बोधमूलक प्रश्न कर रहे हैं। बोधमूलक प्रश्न में पहला प्रश्न है कि पौधे और खंभे में किस प्रकार दोस्ती हुई। आपको याद होगा जब मैं आपको एक मिनट, जब मैं आपको कहानी पढ़ा रही थी तब मैंने आपको बताया था कि जो पेड़ और खंभे रहते हैं वो आपस में अपनी दोस्ती की बातचीत करते हैं। यहाँ पर यही प्रश्न है कि पेड़ और खंभे में किस प्रकार दोस्ती हुई उसे बताएं। तो देखिए, एक दिन आंधी पानी में खंभा पेड़ के ऊपर गिरा, पर पेड़ खड़ा था इसलिए कुछ संभल गया। पेड़ ने खंभे को ऊपर ही ऊपर झेल लिया, यानी खंभा जो है वो पेड़ के ऊपर गिर गया तो पेड़ ने उसे झेल लिया। इस प्रकार खंभे का जो घमंड था वो खत्म हो गया और दोनों में दोस्ती हो गई, यानी कि पेड़ और खंभे में दोस्ती हो गई। आइए दूसरे प्रश्न को देखते हैं। देखिए, यह प्रश्न थोड़ा बड़ा है, लेकिन इसे छोटा करने से निश्चय ही इसका उत्तर बनना कठिन होगा। तो प्रश्न क्या है कि लेटर बॉक्स हेडमास्टर होने की इच्छा क्यों प्रकट करता है? तो देखिए, लेटर बॉक्स हेडमास्टर के पत्र को सोचकर, पत्र नहीं यहाँ पद होगा, पद को सोच, पद को नहीं पत्र को, माफ कीजिएगा यहाँ पे पत्र ही है कि लेटर बॉक्स हेडमास्टर के पत्र को पढ़कर सोचने लगता है कि कितनी मेहनत करके पापा लोग फीस देते हैं और बच्चे कक्षा में गायब रहकर, यहाँ पर परीक्षित की बात की जा रही है कि गायब रहकर बंटे खेलते हैं, यह बिल्कुल ही अनुचित है, यानी किसी भी प्रकार से उचित नहीं है। अतः परीक्षित जैसे लड़कों के होश ठिकाने लगाने के लिए लेटर बॉक्स जो है वो हेड मास्टर होने की इच्छा प्रकट करता है। ठीक है, तो आप समझ सकते हैं कि क्यों जो है वो लेटर बॉक्स हेड मास्टर होना चाहता है।
आगे का प्रश्न देखिए, नाटक में आप किसे सबसे अधिक बुद्धिमान पात्र समझते हैं और क्यों? यहाँ पे दो प्रश्न है कि किसे आप बुद्धिमान समझते हैं और क्यों। तो देखिए, नाटक में सबसे बुद्धिमान पात्र कौआ को समझा गया है। क्यों समझा गया है? क्योंकि कौआ जो है वो सबसे अधिक समझदार है और वह सभी पात्रों को संकेत से उचित निर्देश देता है, संकेत से उचित चीजों को बचाता है और लड़की को बचाने और दुष्ट आदमी को भगाने में उसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। उसकी जो भूमिका थी वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण थी, इसीलिए कौवे को सबसे अधिक बुद्धिमान पात्र माना गया है। आइए आगे के प्रश्न को देखते हैं कि लड़की के पापा का पता लगाने के लिए सभी पात्रों ने क्या किया। उत्तर देखिए, कौआ जो जिसे इस एकांकी का, इस रचना का सबसे बुद्धिमान पात्र बताया गया है, वो क्या करता है कि कौआ के योजना के अनुसार पेड़ लड़की पर घनी छाया किया, खंबा टेढ़ा होकर खड़ा हो गया, जिससे पुलिस का ध्यान इस तरफ जाए कि खंबा जो है वो टेढ़ा हो गया है। पुलिस इसे दुर्घटना समझेगी और जैसे ही दुर्घटना समझकर आएगी, लड़की के के घर का पता लगाकर उसके घर पहुंचा देगी। फिर कौआ क्या करता है, कांव कांव करने लगता है। पुलिस के आने पर योजना के अनुसार लेटर बॉक्स सिनेमा के पोस्टरों पर बड़े बड़े अक्षरों में लिख देता है, पापा खो गए हैं। लेटर बॉक्स बोलने लगा कि यदि किसी को इस बच्ची के पापा मिल जाएं तो उसे तुरंत यहाँ से ले आइए, यहाँ ले आइए। तो इस तरीके से वे लोग जो हैं लड़की को उसके पापा तक, उसके घर तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं। आइए निर्देशानुसार उत्तर देखते हैं हम लोग। पहला पंक्ति जो है ये क नंबर पंक्ति दी गई है कि अंग थर थर कांपने लगा। यह किसने किससे कहा? तो यह पेड़ ने खंभे से कहा है। दूसरा देखिए, वक्ता के अंग क्यों थर थर कांपने लगते हैं? तो देखिए, एक रात क्या होता है, आसमान से वक्ता, वक्ता यानी जो इस पंक्ति को बोल रहा है, पेड़ पर, वक्ता पर, वक्ता पेड़ पर, ठीक है, वक्ता कौन है? पेड़ है, पर बिजली आकर पड़ी यानी गिर पड़ी। बिजली जहां गिरी थी वहां पर गहरा गड्ढा पड़ जाता है। जब कभी बारिश होती है तो उसे उस रात की याद आती है और याद आते ही उसका दिल धक धक करने लगता है और अंग जो है उसके शरीर के जो अंग हैं वो थर थर कांपने लगते हैं। आप बोलेंगे मैम अंग कैसे थर थर कांप सकता है, परंतु यहाँ पर जो लेखक हैं उन्होंने इस दृश्य का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। दूसरी पंक्ति देखिए, इसलिए तो मुझे अपना बहुत महत्व लगता है। और इसका प्रश्न देखिए कि यह पंक्ति किस पाठ से उद्धृत है, इसके लेखक का नाम क्या है, यानी यह पंक्ति जो है वो किस पाठ से ली गई है और इसके लेखक का नाम क्या है। तो उत्तर आपको पता ही है इसका, यह पंक्ति पापा खो गए नामक पाठ से उद्धृत है और इसके लेखक विजय तेंदुलकर जी हैं।
दूसरा प्रश्न, किसे मह, अपना महत्व लगता है और क्यों? तो दो प्रश्न इसमें भी हैं, पहला कि क्यों और दूसरा किसे, किसे अपना महत्व लगता है और क्यों। तो देखिए, लेटर बॉक्स को अपना महत्व लगता है। वह किसी की चिट्ठी अपने पास नहीं रखता, जिसकी होती है उसे मिल जाती है। किसी की गुप्त बातें बाहर नहीं निकलने देता, वह उसी तक रहती है। इसी कारण उसे लगता है कि वह सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है इन सभी पात्रों के मुकाबले में। तो ये इन इस पाठ के जो है वो बोधमूलक प्रश्न हुए। अब हम जो है इस पाठ से संबंधित कुछ व्याकरण के प्रश्नों को भी देखेंगे, जिसे कि हम भाषा बोध के प्रश्न कहते हैं। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले निम्नलिखित शब्दों से उपसर्ग और मूल शब्द पृथक कीजिए। सबसे पहले जो शब्द है वो है आपका, पहला शब्द जो है वो है आपका बेहोशी। ठीक है, तो बेहोशी का मूल शब्द क्या है आपका? होशी, और इसमें उपसर्ग है प्रत्यय, उपसर्ग है बे, तो बे होशी। ठीक है, एक सेकंड, बेहोशी। और इसके बाद दूसरा जो शब्द है वो निर्जीव। निर्जीव में उपसर्ग जो है वो है नहीं है, ठीक है, और हमारा जो मूल शब्द है वो है जीव। इसी तरीके से तीसरा जो शब्द है वो है संरक्षण। इसके अंदर हमारा जो उपसर्ग है वो है सम। आपको पता ही होगा, मैंने अपनी कई वीडियो में बताया है कि जो शब्दांश आगे लगते हैं, मूल शब्दों के आगे कुछ शब्दांश लगते हैं, उन्हें हम उपसर्ग कहते हैं। उनके लगने से शब्दों को एक नया अर्थ मिल जाता है। तो सम प्लस रक्षण, प्लस नहीं लगाइए यहाँ पर, ठीक है, ये हमारा उपसर्ग एवं मूल शब्द हो गया है। अब आइए इसी तरीके से हम दूसरा देखते हैं। दूसरा प्रश्न जो है वो है प्रत्यय पृथक करें। प्रत्यय, तो पहला प्रत्यय जो है बहाव, तो बह प्लस आओ। इसी तरीके से अकेलापन का अकेलापन, नाचने वाली का आप जानते ही हैं, नाचने वाली, और भनभनाहट का भन भन प्लस आहट, ठीक है। और इसके बाद का एक शब्द और है पढ़ाई, ठीक है, तो इसका क्या होगा? पढ़ प्लस आई। तो ये हमारा प्रत्यय भी पृथक हो गया है। इसके बाद जो हम करने जा रहे हैं वो है पर्यायवाची, ठीक है। समुद्र का आप लिख सकते हैं, आपको स्वयं भी आता होगा, सागर। इसके अलावा आप कर सकते हैं जलधि, इसके अलावा रत्नाकर। इसी तरीके से बिजली का आप क्या कर सकते हैं, बिजली का आप कर सकते हैं चंचला, चपला, चंचला, चपला। इसके अलावा आप कर सकते हैं विद्युत, ठीक है, विद्युत होगा, एक सेकंड, विद्युत, ठीक है। औरत का आप कर सकते हैं महिला, स्त्री, नारी, स्त्री, नारी, महिला। हवा का वायु, पवन, समीर, वायु, पवन, समीर। अगर रात की बात करें तो रात्रि, रजनी, रजनी, निशा। के अलावा आप कर सकते हैं रात्रि। अगर आसमान की बात करें तो आसमान के तो बहुत सारे होते हैं, आपको पता ही है, नभ, गगन, अंबर, ठीक है, आकाश, ठीक ठीक है। इसके अलावा अब देखिए निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखें। हमारा पर्यायवाची हो गया, अब उसके बाद विलोम, गुप्त, गुप्त का प्रकट, गुप्त यानी जो छिपा हुआ हो, ठीक है, प्रकट। जल्दी का धीरे या फिर देरी कर लीजिए। बुरा का अच्छा। दुष्ट की बात अगर हम करें तो दुष्ट का आप कर सकते हैं कि सज्जन, सज्जन व्यक्ति। और स्वीकृति का अस्वीकृति, जी, ठीक है। तो इसी के साथ जो है इस पाठ का भाषा बोध भी समाप्त होता है और मुझे ये पूरा विश्वास है कि यह वीडियो जो है वो आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी होगी। इससे आपके आने वाले परीक्षा में अवश्य सहायता मिलेगी। तो अगर यह पाठ आपको अच्छी लगी हो, आपके लिए उपयोगी हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना ना भूलें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी को धन्यवाद।